अब बात करते हैं कुछ symbols की जो केमिकल इक्वेशंस में यूज़ होते हैं। symbols in chemical equation, और ये ना थोड़े इजी से हैं, ज़्यादा मुश्किल नहीं है, कुछ कॉम्प्लिकेटेड नहीं होता इनमें। केमिकल सिंबल जो मतलब symbols जो केमिकल equation में यूज़ होते हैं, बहुत ज़्यादा मुश्किल नहीं है। देखो सिंपल सिंपल आराम से देखो तुम समझ में आ जाए। जैसे कि एक एग्जांपल देखो, तुमने रिएक्शन में देखा होगा ना, जैसे कुछ रिएक्शन होती है, ए एग्जांपल के लिए ए प्लस बी रिएक्ट कर रहे हैं, यहाँ पे सी बन रहा है हमारा, और यहाँ पे ना क्या कि यहाँ पे ब्रैकेट में एस लिखा हुआ है, कहीं पे ब्रैकेट में एल लिखा हुआ है, ब्रैकेट में कहीं पे जी लिखा हुआ है, ऐसा ऐसा कुछ लिखा होता है। कहीं पे जैसे मान लो सी और डी भी बन गया मान लो, और ए क्यू लिखा हुआ है कहीं पे, ऐसा ऐसा कुछ लिखा होता है। इनका मतलब क्या होता है, जैसे मैं तुम्हें एग्जांपल दूँ कि एच टू और ओ, ठीक है, इन्होंने आपस में रिएक्ट किया, सिंपल एग्जांपल दे रहा हूँ, ऐसा रफ एग्जांपल, तो वो एच टू ओ बन गए। अब इसका मतलब क्या है, देखो एच टू हमें पता है कि हाइड्रोजन क्या है, हाइड्रोजन एक गैस है, तो गैस में हम लोग लगाते हैं यहाँ पे जी, ऑक्सीजन क्या है, एक गैस है तो इसमें जी, लेकिन एच टू ओ क्या है, पानी, पानी में क्या लगाएंगे, लिक्विड का एल। कुछ कौन मुश्किल मुश्किल नहीं, यहाँ पे सॉलिड है, ठीक है, ये लिक्विड के लिए यूज़ होता है और ये गैस के लिए यूज़ होता है, बेसिक बिल्कुल, और ये एक्वस के लिए। अब कई सारे लोगों को ना ये डाउट रहता है कि एक्वस और लिक्विड में क्या फ़र्क होता है। देखो सॉलिड, जैसे मान लो हम लोग Na की बात करें या NaCl नमक की बात करें, कहीं पे NaCl बन गया क्लास, ठीक है। अब NaCl बन गया ना तो उसके आगे हम S ही लगाएंगे, क्योंकि नमक तुम्हें पता है क्रिस्टल की तरह सॉलिड है, उसके दाने भले ही छोटे छोटे हैं पर वो सॉलिड है, वो पानी की तरह नहीं है। जैसे नमक की बात करें तो वो सॉलिड है, जैसे कोई भी गैस की बात कर ले हम लोग, ब्रोमीन आयोडीन ऐसे ऐसे, तो वो, वो उसमें हम जी लगा देंगे तो गैस आ जाएगा। कोई लिक्विड हो गया जैसे एच टू ओ हो गया या फिर कहीं, तो उनमें हम एल लगाते हैं क्योंकि वो लिक्विड है। अब एक्वस का क्या सिस्टम है, एक्वस और लिक्विड में ये फ़र्क होता है, जैसे कि लिक्विड, लिक्विड होता है कि कोई भी सब्सटेंस है ना, जैसे सब्सटेंस कोई मेल्ट हो गया या वो बना ही लिक्विड है। और एक्वस का मतलब ये होता है, एक्वस में सीधा सा हिसाब है कि किसी भी सब्सटेंस को हमने पानी में डुबो रखा है। सीधा सी सीधी सी बात यह है कि जैसे कोई भी सब्सटेंस है, सब्सटेंस या एलिमेंट है इन वाटर, उसका मतलब होता है एक्वस। जैसे हमने बोला ना, जैसे कि एग्जांपल के लिए मान लो कि Na aqueous है, Na, इसका मतलब क्या है, वो सोडियम ना इस टाइम पानी में डुबाया हुआ है। एग्जाम्पल के लिए, वैसे तो वो रिएक्ट कर जाएगा पानी से, लेकिन एग्जाम्पल के लिए क्या कि मतलब सोडियम को ना हमने पानी में रखा है तो इस टाइम मतलब है ए क्या होगा कि सोडियम पानी में एक्वस का निशानी बता रहा है हमें। और अगर मैं बोलूँ कि सोडियम जो है इस टाइम, वैसे तो <clears throat> NaCl जैसे हो गया, वो सॉलिड रहेगा, इसका मतलब क्या है, सिंपल कि वो सॉलिड है। ये जो सॉलिड, लिक्विड और गैस और एक्वस हमें बताते हैं कि वो उस टाइम प्रेजेंट में रिएक्शन के टाइम पे कौन सी स्टेट में है। जैसे कि जैसे कि सब कुछ ही तुम्हें देख लो, जैसे कि एच टू गैस है तो हम जी लिखते हैं, ऑक्सीजन भी गैस है तो हम जी लिखते हैं, एच टू ओ जो बना है यहाँ पे वो लिक्विड था तो हमने एल लगा दिया, सिंपल, है ना। जैसे एन ए सी एल, ये अभी ये क्या है, ये एक सॉलिड होता है, ठीक है, ये तो हमने एस लगाया। अब मैं बोलूँ किसी रिएक्शन में मैं आयरन को यूज़ कर रहा हूँ, एफ ई टू आयरन होता है, लोहा, तो लोहा क्या होता है, सीधी सी बात सॉलिड है, तो हम एस लगाएंगे, ठीक है। और अगर मैं ए, ए क्या लगा रहा हूँ तो इसका मतलब वो जो भी सब्सटेंस है वो पानी में डुबो रखा है इस टाइम, ठीक है। तो ये था तुम्हारा symbols की बात करें। अब मैं तुम्हें ना एक और बेसिक सी चीज़ बताऊंगा इसमें जो यूज़ होगी, क्योंकि वो तुम्हें पता होनी चाहिए कि कई रिएक्शंस में ऐसे लिखा होता है, एरो लगा दिए नीचे, कई में ऐसे लिखा होता है। अब उस पर डिस्कस करते हैं कि उनका क्या मतलब होता है। अब हम बात करते हैं वो जो एरोज नहीं लगाते हम लोग, मैंने तुम्हें बताया था अभी, उनकी बात करते हैं कि ये रिएक्शंस कब, मतलब ये इनका मतलब क्या होता है और कब कब काम आते हैं। जैसे तुम एग्जांपल से ही समझो कि जैसे एक्सोथर्मिक रिएक्शन की नहीं, एंडोथर्म, हम्म, एक्सोथर्मिक रिएक्शन की बात करते हैं कि जैसे हमारे पास ना एक कैल्शियम ऑक्साइड है, उसको हम पानी के साथ रिएक्ट करा दें। अगर ये हमारा कैल्शियम ऑक्साइड है, लिख दूँ क्या, चलो लिख ही देता हूँ। ये हमारा कैल्शियम ऑक्साइड है ऐसे, इसको हम क्या करें कि पानी के साथ रिएक्ट करा रहे हैं हम लोग, वाटर एच टू ओ। तो रिएक्ट मतलब जो प्रोडक्ट हमें मिल रहा है वो मिल रहा है हमें सी ए ओ एच थ्री, और साथ में यहाँ पे हीट जो है ना उसके आगे ऐसा सिंबल लगा दिया, ये ऊपर की तरफ एरो जा रहा है। इसका सिंबल का क्या मतलब है? इसका मतलब ये है कि इन दोनों के बीच में रिएक्शन होके हमें ये मिल गया प्रोडक्ट, हमें ये रिएक्टेंट से प्रोडक्ट मिल गया, लेकिन इसका मतलब ये ना कि इससे हीट क्या हो रही है, रिलीज हो रही है बाहर की तरफ, ये मतलब है इसका। इसका मतलब ये है कि हीट जो है वो रिलीज हो रही है ऊपर की तरफ, या अगर मान लो इस जगह पे हीट नहीं है, हीट की जगह मान लो ओ टू लिखा होता और ऐसे ऐसे एरो लगा होता, तो तब भी इसका मतलब ये था कि जो भी रिएक्शन में हुआ उसकी वजह से बाद में इससे ऑक्सीजन निकली। मैं बोलूँ कि कार्बन डाइऑक्साइड, जैसे फॉर एग्जांपल, हम्म, फॉर एग्जांपल हम लोग क्या करते हैं, हम लोग आग जलाते हैं। जैसे हम क्या करें यहाँ पे, मान लो हमने फायर, आग जलाई लकड़ियों से, तो एक सेकंड, बिल्कुल ही तुम्हें अगर डिटेल में ही समझना ना एग्जाम्पल, तो देखो ये हमारे पास क्या है, लकड़ियाँ, लकड़ियों को ऐसे ऐसे करके वुड मान लो, ठीक है, वुड को हमने आ, मतलब आग लगा दी जैसे भी तैसे, फ्यूल के साथ या कोई भी ईंधन के साथ हमने कुछ भी करा और यहाँ पे फायर हो गई, आग जल गई। अब आग के साथ यहाँ पे लिखा हुआ है कि सी ओ टू और ऊपर का निशान लगा दिया। इसका मतलब ये है कि जो आग जल रही है, जो भी रिएक्शन इनकी वजह से जो रिएक्शन हुआ उससे ना जो सी ओ टू है वो बाहर को जा रही है। तो इधर इस रिएक्शन का कहने का मतलब कि जैसे जो हीट है ना वो यहाँ से बाहर को जा रही है, इसका मतलब ऊपर के साइन का मतलब होता है कि उस जगह से, मतलब उस रिएक्शन से बाहर जा रही है, ठीक है। अब बात करते हैं नीचे वाला सिंबल। अब तुमने एक सेकंड में तुम्हें उससे समझाऊं कि सिल्वर क्लोराइड नहीं सिल्वर नाइट्रेट ले लेते हैं, जैसे ए जी एन ओ थ्री को अगर हम नमक के साथ रिएक्ट करा दें एन ए सी एल के साथ, ये हमारा सिल्वर नाइट्रेट है, सिल्वर नाइट्रेट, इसको अगर हम लोग ऐसे ही बनाते हैं। इसको हम लोग क्या करें कि नमक के साथ हमने रिएक्ट करा सोडियम क्लोराइड के साथ, सिल्वर नाइट्रेट का सोडियम क्लोराइड के साथ। होगा क्या, ये एन ए एन ओ थ्री बन जाएगा, N A N O three बन जाएगा यहाँ पे, और ये ए जी सी एल बन जाएगा, ए जी सी एल, और इसके नीचे ऐसा निशान लगा दिया रिएक्शन में। ये बेसिकली मैं तुम्हें बताऊँ तो ये तुम्हारा एक्सोथर्मिक का एक रिएक्शन है और ये तुम्हारा प्रेसिपिटेशन का रिएक्शन है। प्रेसिपिटेट से ही रिलेटेड है ये नीचे वाला एरो। इसका मतलब ये होता है जैसे एजी, जैसे हमने सिल्वर नाइट्रेट है, ए जी एन ओ थ्री को क्या किया, नमक से रिएक्ट कर दिया सोडियम क्लोराइड से। हुआ क्या, इस एन ए ने इसके साथ रिएक्शन कर लिया, इस ए जी ने उस सी एल के साथ कर लिया, नीचे वाला एरो लगा दिया। मतलब कुल मिला के कहने का मतलब ये है ना इसमें कि ये जो ए जी सी एल है इसमें जैसे सोल्यूशन है ये हमारा कुछ ऐसा करके कुछ सोल्यूशन है ये वाला, ठीक है, इसमें ये घुल के बन गया यहाँ पे कहीं, और जो ए जी सी एल है इसके प्रेसिपिटेट बन गया, प्रेसिपिटेट यानी छोटे छोटे टुकड़े बन गए, प्रेसिपिटेट, प्रेसिपिटेशन रिएक्शन में हमने पढ़ा हुआ है। और इसका मतलब ये है कि वो टुकड़े बन के नीचे सेटल हो रहे हैं। इसका मतलब है कोई भी चीज़ उस रिएक्शन से बाहर को जा रही है। इसका मतलब ये है नीचे वाले एरो का कि जैसे इस रिएक्शन में एन ए एन ओ थ्री ऊपर बना हुआ है हर जगह, हर जगह एन ए एन ओ थ्री है, लेकिन जो ए जी सी एल के टुकड़े हैं ना वो मतलब ए जी सी एल मिलके कुछ सॉलिड बन गए। अब अगर ये सॉलिड बन गए, तुम्हें पता है कि जैसे ये सॉलिड है तो पानी अगर ये पूरा लिक्विड का सोल्यूशन है तो तुम्हें पता है कि अगर हम पानी में पत्थर डाल दें तो सबसे नीचे जाके ही बैठता है, तो वो प्रेसिपिटेट बन के नीचे जाते हैं। और इस सिंबल का मतलब यही होता है कि वो नीचे जाके बैठ जाते हैं आराम से। अब हमें बस देखो तुम्हें ये ऊपर वाला एरो भी समझ में आ गया, नीचे वाला भी, इसमें वो चीज़ें बाहर चली जाती हैं रिएक्शन, इसमें वो चीज़ें सॉलिड बन के नीचे बैठ जाती हैं रिएक्शन में। अब हमारा बस एक रह गया कि law of conservation of mass, उसके बाद तुम्हारा आज का आज का टॉपिक पूरा हो जाएगा। तो बस उसके बारे में और डिस्कस करते हैं कि law of conservation of mass क्या होता है, फिर तुम्हारा ये चैप्टर कंप्लीट हो जाएगा। आखिरी टॉपिक है, सिंपल सा, ये भी ज़्यादा मुश्किल नहीं है। Law of conservation of mass, अब इसमें क्या होता है, ज़्यादा मुश्किल टॉपिक नहीं है। इसमें ये बोलते हैं कि जो रिएक्टेंट जिससे हमारे प्रोडक्ट बनते हैं तो उन दोनों रिएक्टेंट्स का और इस प्रोडक्ट का मास बराबर होता है आपस में। बस क्या, जैसे इसमें बोलते हैं कि mass of reactants is always equal to the mass of product, यही इसमें बोला है, ज़्यादा कुछ कॉम्प्लिकेटेड नहीं है। मैं तुम्हें सिंपल सा एग्जांपल देके समझा दूँगा। एग्जांपल देखो, एग्जांपल समझ में आ जाएगा। अब जैसे यहाँ पे हमने वही एक तुम्हारा बेसिक सा एग्जांपल ले लिया, ये क्या है? कार्बन, ये ऑक्सीजन के दो मॉलिक्यूल और ये कार्बन डाइऑक्साइड, ठीक है। अब हमें इसका मास पता है, इसका मास भी पता है और इसका मास भी पता है सी ओ टू का। इसका मास हमें पता है कि जैसे कार्बन का मास कितना होता है, कार्बन के मास की बात करें तो वो होता है ट्वेल्व, ठीक है, तो यानी ट्वेल्व ग्राम, ठीक है। हम मास की बात करें वजन की, ऑक्सीजन का मास कितना होता है? सिक्सटीन। अगर ऑक्सीजन का मास सिक्सटीन है और ऑक्सीजन यहाँ पे दो बार है, यानी हम लोग टोटल कितना लिखेंगे, क्योंकि कार्बन का तो एक ही मोल था, ऑक्सीजन के दो मोल के लिए, तो यहाँ पे कितना लिखेंगे? सिक्सटीन मल्टीप्लाई टू यानी थर्टी टू ग्राम, ठीक है। ये हो गया थर्टी टू ग्राम ऑक्सीजन का, ये हो गया इसका। बस इसको सोल्व करो, इसको इसको प्लस कर दो, कितना आ जाएगा? फोर्टी फोर ग्राम। और असल में सी ओ टू का जो वेट होता है, सी ओ टू के मतलब कार्बन डाइऑक्साइड के एक मोल का, वो फोर्टी फोर ग्राम होता है। तो यानी क्या, ये और ये आपस में इक्वल है, इसी को laws of conservation of mass कहते हैं। चाहे तुम इधर कोई से बड़े बड़े एग्जाम्पल्स लेके देख लो, तब भी तुम्हारा आंसर सेम ही आएगा। तो ये था तुम्हारा केमिस्ट्री का चैप्टर वन class 10th का पूरा का पूरा, ये हो गया कंप्लीट। आज के लिए इतना बहुत है, दैट्स इट।